तो दोस्तों आप लोग कैसे, I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छी तरह से तैयारी करेंगे। दोस्तों आप सभी को पता होगा कि हम बोर्ड एग्जाम के लिए अच्छी तरह से तैयारी करें ताकि हम अच्छे से अच्छे अंक ला सके। सो दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे क्लास 12th Hindi के V. V. I objective question part 16 जो कि आपके फाइनल बोर्ड एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों आप भी बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं तो वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक बने रहे, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए काफी महत्वपूर्ण होने वाला, इस लास्ट तक बने रहे। सो नमस्कार, मेरा नाम सोनू, आप देख रहे हैं Education by guptaji और आप चैनल चैनल पहले बार चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन उसको भी दबा ली ताकि लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे बिल्कुल फ्री। दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक कर दी, क्योंकि लाइक करने पैसा नहीं लगता है तो एक लाइक तो बनता है, तो एक लाइक कर दे। साथ ही अपने दोस्तों में, साथ ही फेसबुक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दे ताकि जो भी छात्र तैयारी करें वे भी अच्छी तरह से तैयारी करके अच्छे से अच्छे अंक ला सके। दोस्तों इससे पहले का वीडियो आप नहीं देखे हैं तो वीडियो के नीचे लिंक है या चाहे के पहले लिस्ट में आपको मिल जाएगा, वहां से देख के सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर ले। दोस्तों इस वीडियो में जितने भी प्रश्न हैं काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, तो सभी प्रश्न को आप ध्यान से सुने और कोशिश करें कि अच्छी तरह से याद कर सके। दोस्तों इस वीडियो में जितने भी प्रश्न है, प्रश्न का आंसर आपको मालूम है तो नीचे कमेंट करें, और आपको नहीं मालूम है तो वीडियो को ध्यानपूर्वक देखें और शुरू से लेकर अंत तक देखें, तभी जाके आपको अच्छी तरह से प्रश्न याद होगा। तो चलिए दोस्तों इस कमाल के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों स्क्रीन पे देख सकते हैं आपके सामने जो कि प्रश्न है वह आ चुका है, तो आप सभी प्रश्न को ध्यानपूर्वक सुने और देखें और अच्छी तरह से याद कर ले। तो यहाँ पे देख सकते हैं प्रथम प्रश्न दिया गया कि सुभद्रा कुमारी चौहान की लिखी कविता कौन सी है। सुभद्रा कुमारी चौहान की लिखी कविता कौन सी है। तो यहाँ पे देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया, इसका राइट आंसर की हम बात करें इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है पुत्र वियोग। तो दोस्तों आपको याद है सुभद्रा कुमारी चौहान की लिखी कविता कौन सी है, वह यहाँ पे पुत्र वियोग। तो एक का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं दोनों प्रश्न की सुभद्रा कुमारी चौहान कब से काव्य रचना शुरू की। सुभद्रा कुमारी चौहान कब से काव्य रचना शुरू की। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात के लिए इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है छात्र जीवन से। तो दोस्तों आपको याद रखिए कि सुभद्रा कुमारी चौहान कब से काव्य रचना शुरू की थी, तो जो वो अपन स्टूडेंट लाइफ थी उसी वजह उसी मतलब वक्त से जो कि शुरू कर दी थी, ठीक है। तो वह छात्र जीवन से शुरू की। दो का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं तीन नंबर प्रश्न की मुकुल त्रिधारा आदि सुभद्रा कुमारी चौहान की कैसी कृतियां है। मतलब दोस्तों मुकुल त्रिधारा आदि सुभद्रा कुमारी चौहान की कैसी कृतियां हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर काव्य कृतियां। तो दोस्तों आपको याद रखिए मुकुल त्रिधारा आदि सुभद्रा कुमारी चौहान की कैसी कृतियां हैं, तो काव्य कृतियां हैं। तीन का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं चार नंबर प्रश्न की सुभद्रा कुमारी चौहान मुख्य रूप से किस धारा की कवित्री थी? सुभद्रा कुमारी चौहान मुख्य रूप से किस धारा की कवित्री थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है राष्ट्रीय भाव धारा। तो दोस्तों आपसे बोर्ड एग्जाम में अगर पूछ दिया जा सकता है कि सुभद्रा कुमारी चौहान मुख्य रूप से किस धारा की कवित्री थी, तो वह थी राष्ट्रीय भाव धारा की। तो चार का सही आंसर ऑप्शन में इसका राइट आंसर है। दोस्तों अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर करिए ताकि और भी छात्र जुड़ सके, वह भी अच्छी तरह से तैयारी करके अच्छे से अच्छे अंक ला सके। दोस्तों इससे पहले का वीडियो आप नहीं देखे हैं तो आपके सामने एक आई बटन दिख रहा है, उस पर क्लिक करके और वीडियो आप देख सकते हैं। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों ये सभी प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, तो सभी प्रश्न को आप ध्यान सुने। इससे पहले बहुत सारे वीडियो अपलोड हो चुका है तो आपको चाहेंगे पहले लिस्ट में मिल जाएगा, वहां से देखिए सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर ले। दोस्तों अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो कि कह रहा है कि सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म कब हुआ था? सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म कब हुआ था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात के लिए तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन में इसका राइट आंसर है 16 अगस्त 1904 ईस्वी को। तो दोस्तों आपसे बोर्ड एग्जाम में पूछ दिया जा सकता है कि सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म कब हुआ था, तो 16 अगस्त 1904 ईस्वी को इनका जो कि जन्म हुआ था। तो पांच का सही आंसर ऑप्शन में इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं छह नंबर प्रश्न की सुभद्रा कुमारी चौहान का प्रतिनिधि कविता संग्रह कौन है? सुभद्रा कुमारी चौहान का प्रतिनिधि कविता संग्रह कौन है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात कर ली तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है मुकुल। तो दोस्तों आपको याद कि सुभद्रा कुमारी चौहान का प्रतिनिधि कविता संग्रह कौन है, वह यहाँ पे मुकुल। तो छह का सही आंसर ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं सातवां प्रश्न की माँ के लिए अपने मन को समझाना कब कठिन हो जाता है? माँ के लिए अपने मन को समझाना कब कठिन हो जाता है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात कर ली तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है पुत्र मृत्यु पर। तो दोस्तों आपको याद कि माँ के लिए अपने मन को समझाना कब कठिन हो जाता है, तो पुत्र जो है होता है उसका मृत्यु पर, जो कि माँ को समझाना काफी कठिन हो जाता है। तो सात का सही आंसर ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं आठवें प्रश्न की सुभद्रा कुमारी चौहान के पिता का क्या नाम था? सुभद्रा कुमारी चौहान के जो कि पिता का क्या नाम था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है ठाकुर रामनाथ सिंह। तो दोस्तों आपको याद है कि सुभद्रा कुमारी चौहान के पिता का नाम क्या था, तो ठाकुर रामनाथ सिंह नाम था। तो आठ का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है।
अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं नौ प्रश्न की सुभद्रा कुमारी चौहान के पति का नाम क्या था? मतलब दोस्तों सुभद्रा कुमारी चौहान की पत्नी जो सॉरी यहाँ पे पति का क्या नाम था? तो इसका राइट आंसर की हम बात के लिए तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है ठाकुर लक्ष्मण सिंह। तो दोस्तों आपको याद है कि सुभद्रा कुमारी चौहान के पति का क्या नाम था? तो ठाकुर लक्ष्मण सिंह नाम था। तो नौ का सही आंसर ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं दसवें प्रश्न की बिखरे मोती क्या है? बिखरे मोती क्या है? मतलब दोस्तों जो बिखरे मोती क्या है, एक कहानी है, उपन्यास है या निबंध है या और भी कुछ है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर कहानी संग्रह। तो दोस्तों आपको याद है बिखरे मोती क्या है तो कहानी संग्रह है। तो दस का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दी, क्योंकि लाइक करने पैसा नहीं लगता है, तो एक लाइक तो बनता है, तो एक लाइक कर दिया और साथ ही अपने दोस्तों में, साथ ही फेसबुक ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दी, ताकि जो भी छात्र तैयारी करें वह भी अच्छी तरह से तैयारी करके अच्छे से अच्छे अंक ला सके। दोस्तों इससे पहले का वीडियो आप नहीं देखे तो बहुत सारे वीडियो अपलोड हो चुका है जो कि आपको चाहेंगे प्ले लिस्ट में मिल जाएगा, वहां से देख के सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर ले, क्योंकि आपका बोर्ड एग्जाम काफी नजदीक आ चुका है, ऐसे में आपको अच्छी तरह से तैयारी करना होगा। दोस्तों आपको बता दें कि मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी कोई भी प्रश्न में डाउट है तो डाउट है आप डाउनलोड कर लीजिए, काफी बेहतर है, जिसकी मदद से आप कोई भी प्रश्न को चुटकियों में सॉल्व कर सकते हैं। तो आज ही जाके डाउनलोड के डाउटर ऐप, जो कि बहुत सारे छात्र हैं जो कि डाउनलोड करके इसका उपयोग प्रयोग कर रहे हैं, तो आप ही जाके कर सकते हैं और जो भी सब्जेक्ट में दिक्कत है उसका क्लियर आप सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, साथ में एक बेल आइकन उसको भी दबा ली ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। दोस्तों अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं ग्यारह प्रश्न की चंपारण में ठागर कहाँ से आए? चंपारण में ठागर कहाँ से आए? तो यहाँ पे देख सकते हैं चार ऑप्शन दिया है, जो कि ऑप्शन ए देख सकते हैं यहाँ पे रांची, ऑप्शन बी यहाँ पे है जमेश जम जमशेदपुर, ठीक है, और ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे छोटा नागपुर, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे आंध्र प्रदेश। तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात के लिए इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर छोटा नागपुर। तो दोस्तों आपको याद है चंपारण में ठागर कहाँ से आए तो छोटा नागपुर से आए थे, ठीक है। तो ग्यारह का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं बारहवें प्रश्न की गांधी जी चंपारण में कब आए? गांधी जी चंपारण में कब आए? तो दोस्तों आप सभी को इसका आंसर तो पहले से मालूम है क्योंकि गांधी जी चंपारण कब आए थे, जिसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर अप्रैल 1917 में। तो दोस्तों आपको याद कि गांधी जी चंपारण कब आए थे तो अप्रैल 1917 में आए थे। तो बारह का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है।
अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं तेरह प्रश्न की पदई नदी कहाँ तक जाती है? पदई नदी कहाँ तक जाती है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर है भिखना ठोरी। तो दोस्तों आपको याद है पदई नदी कहाँ तक जाती है? तो भिखना ठोरी तक जाती है। तेरह का सही आंसर ऑप्शन नंबर इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं चौदह प्रश्न की बराज कहाँ बन रहा था? बराज कहाँ बन रहा था? दोस्तों इससे पहले भी यह प्रश्न पूछा जा चुका है कि बराज कहाँ बन रहा था। तो इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है भैंसा लोटन में। तो दोस्तों अगर आपसे बोर्ड एग्जाम में पूछ दिया जाता है कि बराज कहाँ बन रहा था तो भैंसा लोटन में बन रहा था। तो चौदह का सही आंसर ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं पंद्रह प्रश्न की अमरपाली अब अब पाली ने तथागत को क्या सौंपा था? मतलब दोस्तों अमरपाली ने तथागत को क्या सौंपा था? तो इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है जो कि वन, ठीक है। तो पंद्रह का सही आंसर ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं सोलह प्रश्न की मेरठ के महंत ने गांधी जी को कहाँ शरण दी? मेरठ के महंत ने गांधी जी को कहाँ शरण दी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है एक महुए के पेड़ के नीचे। तो दोस्तों आपको सिंपली याद रखें कि मेरठ के महंत ने गांधी जी को कहाँ शरण दी? तो एक महुए के पेड़ के नीचे शरण दी। सोलह का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। दोस्तों आपको बता दें कि मेरा एक सेकेंड चैनल भी है जिसका लिंक वीडियो के नीचे मिल जाएगा, वहां जाके चैनल को सब्सक्राइब के लिए साथ में बेल आइकन उसको भी दबा ली ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री। दोस्तों आपको बता दें कि उस चैनल पे आपको ऑनलाइन से जुड़े वीडियो आपको मिलेगा, तो जल्द चैनल के चैनल को सब्सक्राइब के लिए साथ में बेल आइकन उसको भी दबा के अलाउ कर ले ताकि आप वहां से भी बेनिफिट लाभ पा सके। तो जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब के लिए, क्योंकि वहां पे ऑनलाइन से जुड़े वीडियो आपको मिलेगा, ठीक है। तो आपको ऑनलाइन भी अगर वीडियो चाहिए कोई भी किसी किसी से संबंधित तो आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं सत्रहवें प्रश्न की जगदीश चंद्र माथुर को कौन सा अवार्ड मिला था? जगदीश चंद्र माथुर को कौन सा अवार्ड मिला था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है कालिदास अवार्ड। तो दोस्तों आपको याद जगदीश चंद्र माथुर को कौन सा अवार्ड मिला था? तो कालिदास अवार्ड मिला था। सत्रह का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो कि अठारहवें प्रश्न है और काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ये प्रश्न तो बार बार एग्जाम में पूछे जाते हैं।
कि माथुर जी को किस सम्मान से सम्मानित किया गया था? माथुर जी को किस सम्मान से सम्मानित किया गया था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर बिहार राज्य भाषा पुरस्कार। तो दोस्तों आपको याद है माथुर जी को किस सम्मान से सम्मानित किया जाता किया गया था? तो वह बिहार राज्य भाषा पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो अठारह का सही आंसर ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं उन्नीस नंबर प्रश्न की जगदीश चंद्र माथुर का जन्म हुआ था। जगदीश चंद्र माथुर का जन्म हुआ था, मतलब दोस्तों इनका जो कि डेट ऑफ बर्थ क्या है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन में इसका राइट आंसर है जो कि 16 जुलाई 1917 को। तो दोस्तों आपको याद है कि जगदीश चंद्र माथुर का जन्म हुआ था 16 जुलाई 1917 को। तो उन्नीस का सही आंसर ऑप्शन में इसका राइट आंसर है। अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं बीसवें प्रश्न है और इसका आंसर तो आपको पहले से मालूम होगा क्योंकि आप क्लास टेन में पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्रश्न करा कि तिनकठिया प्रथा का संबंध है, तिनकठिया प्रथा का संबंध है, मतलब दोस्तों जो तिनकठिया प्रथा का संबंध किससे मतलब कि यहाँ पे रिलेटेड है या जुड़े है या संबंधित है। तो इसका राइट आंसर की हम बात करें तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर नील से। तो दोस्तों आपको याद है तिनकठिया प्रथा का संबंध किससे है, तो नील से है। तो दोस्तों बीस का सही आंसर ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर है। तो दोस्तों आपको बता दें कि इस वीडियो में क्लास ट्वेल्थ के हिंदी के यहाँ पे कुल 20 ऑब्जेक्टिव प्रश्न थे। तो पहले से आपको कितने प्रश्न याद थे नीचे कमेंट करें। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दे, क्योंकि आपके लिए हम काफी मेहनत करके वीडियो बनाते हैं तो एक लाइक तो बनता है, तो एक लाइक कर दे। साथ ही अपने दोस्तों में, साथ ही फेसबुक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप में भी शेयर कर दे ताकि और भी छात्र जुड़ सके, वो भी अच्छी तरह से तैयारी करके बेहतर से बेहतर अंक ला सके। दोस्तों इससे पहले का वीडियो आप नहीं देखे हैं तो वीडियो के नीचे लिंक है या चाहे के पहले लिस्ट में आपको मिल जाएगा, वहां से देख के सभी प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर ले। दोस्तों चाहे पे नए, चाहे पे पहली बार आए हैं, चाहे को सब्सक्राइब कर ले, साथ में एक बेल आइकन उसको भी दबा ली ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे बिल्कुल फ्री। तो चलिए दोस्तों फिर मिलते किसी और वीडियो के साथ। जय हिंद, आप सभी का दिन शुभ हो।